है हलो फ्रेंड्स वेलकम टु माइ यूट्यूब चैनल केडी लेक्ट्रोनिक्स । तो फ्रेंड्स मेरे पास कुछ कमेंट आए थे वटसेप पे बी कुछ मेंसिज मेरे पास आए है कुछ बाई ये वोर्ड वगेरा बोल रहे हैं कि आप कोरियर करा दो तो फ्रेंड्स तो उन कि सरी ये इसके साटारा है मेरे पास 18orta five전 jump है एक बाई का ओऊना आ था कि ये 24-24 पैसा ऊपिसकी एक जैद पर पिछेश कोने इतुतंक ही ए Nep上- Grandpa इसी है जब हम पREE हम मिलती है ऊपको स कोबीश जीरव जब त्र्स法 मलता है आप कभी चैक करोगे अगर 24-0-24 का ट्रांस्परमन हमारे पास है तो हम जब उसकी वोल्टेज AC में भी चेक करेंगे तो हमें 24 से उपर ही वो मिलती है 25 से 26 वोल्ट की हमें मिल जाती है बाकी हमारे पास घर में जो लाइट है उसका भी हिसाब होता है कि हमारी लाइट अगर 220 है तो साइद हमें पूरी पूरी प्रोपर ही मिले मालनो 24-0-24 है या सिर्फ 24 वोल्ट का भी है मालनो 220 पे है तो हो सकता है हमें पूरी मिले बट अगर हमारे पास घर में जो लाइट आ रही है वो 250 या 260 या 240 जितनी भी आ रही है क्योंकि मेरे यहां पे 270 के करीब हमेंसे ही रहती है मैं आपको अब भी दिखा सकता हूँ इस टाइम पे भी चेक करा सकता हूँ कि कितनी लाइट यहां पे आ रही होगी प्रेंट्स मैंने पहले भी एक बार अपनी सोब की लाइट चेक करा ही थी यह आप देख सकते हो फ्रेंट्स अब भी मेरी शोब पे 2756 ऐसी कुछ लाइट यहां पे हमें मिल रही गया और यहां मोश्टली यही लाइट पिछले आठ नो साल से मुझे इतनी ही वोल्टेज यहां पे मिलती है यहां पे लाइट हमेसे इतनी होती है अगर हम इस पर 2400 भी लगाएंगे तो वह भी हमें 28 प्लस यहां पे वोल्टेज देगा अगर 0.24 म crush लाइख लाइए तो 28 प्लस वोल्टेज हमीं यहां पे देगा है जब आम उसे DC में कनवर्ट करते हैं जब उसका Image Rectifier बनांके तो 24V का 1.44 से multiply वहाँ पर करोगे मतलब आप डेट गुना के करीब उसे मानिके चलो यानि 24, 24 का आधा आप उसमें होड जोड दो यानि 11 या 12 आप उसमें add कर दो तो उस हिसाब से friends हमें 24V का transformer भी आगे 35 से 36V की output हमें वहाँ पर देता है जब हम उसके DC बनाते हैं तो 35-35 के करीब हमें वहाँ पर voltage देगा तो friends मैंने एक bridge rectifier की वीडियो पहले बनाई थी उसमें इस सारी चीज का discuss में पहले भी कर चुका हूँ वहाँ पर वो किस हिसाब से voltage आप वो वीडियो देख सकते हो तो friends अगर हम उसमें 24 वोल्ट का transformer लगाते हैं तो हमें 34-35 वोल्ट महाँ पे voltage मिलेगी मालो हमारा यह बोर्ड है यह फ्रेंट्स 200 वाट का है यह पर channel हमें 100 वाट की output देता है 200 वाट का फ्रेंट्स यह बोर्ड है और यह friends हमारा 8 वोल्ट से 24 वोल्ट तक चल सकता है यह आप इस पर देख भी सकते हैं इस पर जो कपेस्टर है वो भी 25 वोल्ट के हैं मतलब अगर हम इसमें 26 वी देंगे तो वह भी हमारे लिए रिस्क ही हो जाता है क्योंकि friends इस पर जो IC है वो हमारी 26 वोल्ट तक चल जाती है बट यहां पर हम जो कपेस्टर देखने को मिल रही है रेक्टिपायर में वह हमारे 25 वोल्ट के हैं तो आप इसमें 24 वोल्ट यहां पर देजिएगा तो friends इसमें यही है अगर हम इस पर वो ट्रांसफार्मर यहां पर जीरो 24 का मिस ट्रांसफार्मर लगाते हैं तो यह हमारा जल 35 वोल्ट इसमें जाएंगे तो हमारे कपेस्टर भी फट जाएंगे और आईसी भी हमारी जो है वो शोट हो जाएगी अब बात रही friends 18-0-18 गी अगर हम 18-0-18 पे भी इसे चलाते हैं अगर हम 18-0-18 माल लो 5 A की से पास है या फिर 0-18 आप उसकी एक साइड यूज करके उस प साइट 4-4 के हिसाब से मतलब मिनिममम यह लगा लो कि 8 वोल्ट हमारे महां पे और ज्यादा बढ़ जाते हैं 18 उसमें पहले होगे 8 वोल्ट और तो हमें 26 प्लस ही देगा 26 मिनिममम है क्योंकि वोल्टेज कुछ नो कुछ घर में जाद ही आएगी तो वह भी हमें महां पे 26 प थोड़ी सी भी वोल्टेज घर में जादा होगी तो यह जब ही सोट हो जाएगा तो इसलिए हम इनमें ट्रांसफार्मर का यूज ना करें तो बैठर है अगर ट्रांसफार्मर का यूज करना भी है तो आप 0.5 एंपिर का यूज कर सकते हो इस टाइप के बोर्ड में लेकिन वो छोटा होना चाहिए क्योंकि हम इसकी जो रिक्वायर्मेंट है वो भी उससे पूरी नहीं कर सकते अगर आप 12-0 अगर आप 0-12 इसमें दोगे तो यह 200 वाट का बोर्ड एफ्रेंट्स 0-12 के हिसाब से आपको इसमें कम से कम 20 एंपिर का ट्रांसफार्मर 0-12 लगाना पड तो इसलिए है इनमें ट्रांसफार्मर यूज नहीं कर सकते मैं यह मैर्ली बैतरीके लिए अगर आप लाइट से चलाना चाहते हो तो आप इस टाइप की सप्लाई में प्aseप्लाई होती है आप इसमेंप्स सप्लाई में यूज कर सकते हो यह मेरे पास 12 वोल्ट 5्य कि सप्ल से हमारा यह बोर्ड है 3110 IC में है तो यह बोर्ड भी हमारा वैसे तो 26 वोल्ट तक चल जाता है और जिसके कपेश्टर है वह भी 220 माइक्रोफेरिड 35 वोल्ट में है यह आप देख सकते हो यह भी हमारा 26 वोल्ट तक लेकिन अगर हम इसे 12 वोल्ट चलाते हैं तो इसकी आउटपुट अच्छी है ऐसी बात नहीं है यह भी हमारी एक अच्छी आउटपुट यहां पर देता है यह 12 वोल्ट पांच एम्पिर पर अराम से रन हो जाएगा आप इसमें 12 वोल्ट तीन एम्पिर पर इसे चलाओगे तो भी हमें एक अच्छी आउटपुट दे देगा 5 एम्पिर लग जाएगी तो और अच्छी आउटपुट यहां पर मिल जाएगी अगर आप इस टाइप का बोर्ड यूज करना चाहते हो फ्रेंट तो इस टाइप 12 वोल्ट एक पॉइंट 12 वोल्ट 1.2 एम्पिर डीसी यह अलग से होती है क्योंकि कुछ भाई यह हिट सिंक वगरा होती है इनमें फैन वगरा भी लगाते हैं या विर बेस्ट्रबल बोर्ड में हमारी जो 12 वोल्ट जाती है उनके लिए एम्स में पहले से ही 0.12 अलग से दे गई है 0.12 एक एम्पिर तो फ्रेंट आप इस टाइप के यह हमारे पास पांच एम्पिर है आप इस टाइप की सप्लाई के इसमें यूज कर सकते हो ट्रांसफार्मर इनमें नहीं यूज करे तो बेटर है क्योंकि ट्रांसफार्मर से यहां पर चला सकते हैं जैसे हम अगर 12 वोल्ट के ट्रांसफार्मर बारा वोल्ट तीन एम्पिर के ट्रांसफार्मर पर हम इस बोड को चला सकते हैं यह बोर्ड हमारा उसमें चल जाएगा यह बोर्ड हमारा उस पर रन हो जाएगा यह बोर्ड अगर इस इस बोर्ड को भी हम ट्रांसफार्मर पे चलाना चाहेंगे तो ट्रांसफार्मर पे भी हमें पहले उसकी वोल्टेज प्रोपर चेक करने पड़ेगी कि वोल्टेज कितनी दे रहा है क्योंकि यह भी 26 वोल्ट तक चल जाते हैं प्रेंट्स इसमें भी कपेश्टर दो हमें दिये हुए वह भी 25 वोल्ट के हैं मतलब 24 वोल्ट तक लेगिन 0-12 सब्सक्राइब करेंगे तो डबल तो करना मुस्किल है तो आप 0-12 वेस पर चला सकते हो लेकिन आप सिर्फ इस चीज़ का ध्यान रखें कि जब हम ब्रिज रेक्टिफायर बनाए तो एक बार उसकी वोल्टेज चेक कर लीजिए क्योंकि अगर जैसे मेरी शोप पर आई 270 के करीब वोल्टेज रही है तो यहां पर अगर मैं 12 वोल्ट का ट्रांसफार्मर भी चलाता हूं तो साइद वो भी रेक्टिफायर बनने के बाद मुझे 25 वोल्ट से उपर की वोल्टेज दिखा दे हो सकता है लेकिन 20 से प्लस तो इस टाइप के हमारे चल जाएंगे बट अगर हम इस टाइप के 100 वाट के या फिर 200 वाट के ट्रांसफार्मर से चलाना चाहें तो उससे हम इनकी कवरी पूरी करना बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि कि 0 12 में 5 aपर मिलना मुश्किल है बारा-जेरो-बारा मिलें गा वह भी 5 अप tip आपको साँ fact Gl 1912 वी ना मिलiene बारा-जीरो-बारा मिलें आपको special कोई transformer बनवाना पड़े तो उसको तो कोई benefit है नहीं आप इनमें smps का use करो smps आपको यह 7 ampere में 10 ampere में हर तरह की मिल जाएगी अगर आप light से ही चलाना चाते हो तो आप smps supply गा यूज़ करो तो फ्रेंस इनमें transformer का use ना करो तो बैटर है बाकी मैं आगे वीडियो ऐसी बना दूँगा तो transformer से भी आपको चला के दिखा दूँगा कि transformer से चलती कैसी है और इसमें कोई humming आती है यह बिल्कुल के चल जाती है क्योंकि मैंने खुछ भी फिलाल transformer से चेक तो नहीं किया है बट क्योंकि हमें लगता है कि हम transformer से इनकी query पूरी जिनकी जो requirement है voltage की और ampere की वह पूरी नहीं कर सकते अगर यह 200 watt का है यह 200 watt की output देता है तो मतलब हमें इसमें अगर 12 volt का हम इसमें transformer लगाए तो 12 volt का transformer भी कम से कम हमें इसमें 15-20 ampere में हमें जाना पड़ेगा तो friends इतना है वी transformer हमें market में मिलेगा नहीं और friends यह हमारा 100 watt की output देता है अगर हम इसे भी 0-12 पे चलाते हैं 20 के इसाब से भी तो यह हमारा 5 ampere में यह single है mono है तो यह हमारा 5-6 ampere के transformer पर चल जाएगा बट सायद वो quality फिर भी हमें नहीं मिले तो friends इनके लिए आप smp supply यूज करें अगर कोई भाई इस टाइप के board से class D board से कुछ बनाना चाहता है तो recommend यह है कि आप smp supply यूज करें आप 5-7 ampere जितनी हमको ampere चाहिए हो सके तो उससे उपर ही यूज करें क्योंकि अगर friends हमारी इसमें output ज्यादा है और अगर हमने कम ampere के supply यहां पे लगा दी तो हमारी supply पे लोड पड़ेगा जब बेस्पन चाहेगा supply पे लोड पड़ेग हो सकता है वहाँ पे अवाज भी दबने लगे और यह भी हो सकता है कि कुछ टाइम चलने के बाद हमारी supply जो है वह जल ही जाए तो आप चितनी हमें requirement है उससे थोड़ी heavy supply लीजिए या फिर कोई resistance वगारा लगाके उसकी थोड़ी अवाज को down रखी तो friends वीडियो कैसी लग तो प्लीज लाइक जुरूर कर देना YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बैल आइकन भी जुरूर प्रेस कर देना ताकि सभी वीडियो का notification सभी भाईयों को मिलता रहे तो friends यह बोड जो है यह भी हमारा 200 watt में है क्योंकि 100 watt की हमें subwoofer पे 100 watt की output हमें subwoofer के लिए मिलेगी और 50-50 watt की output हमें जो satellite speaker इस पर चलेंगे उनके लिए मिलेगी तो friends इसके लिए भी अगर हम smps supply लें तो इसमें भी कम से कम हमें 7-8 ampere की smps supply यहाँ पे 24 volt की चाहिएगी Thank you for watching धन्यवाद